हेलो फ्रेंट्स टेक्स बापरदीव यूटूब चैनल में आप सब का स्वागत करते हैं तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा और लाइब दिखाऊंगा कि अगर आपका भी पीएफ करता है आप भी पीएफ अकाउंट होल रहे हैं तो आप अपने पीएफ आकाउंट के साथ या फिर बोल सकते हैं यू एएफंड के साथ अपना पैणकार लिंक करना चाते हैं पैनकार के वाइस एड करना चाते हैं तो किस से पहले आपको क्या करना है इसको ओपन कर लेना है जब सर्च वार में आप यू ए एन लोग इन टाइप करेंगे तो यहां पर देखे सबसे उपर इसका लिंक जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो इस तरह से जो है यू एन पोटल लोग इन हो जाए कर लेना है अगर आप अपना यू एन का पासवर्ड भूल गए हैं तो देखे फॉर्गेट पासवर्ड का ओप्शन है इस पर प्रेस करके रिकवर कर सकते हैं तो चलिए डिटेल में यहां पर मैंशन कर देता हूं फिर साइन इन करके आपको दिखाता हूं और जैसे यहां कर लेंगे इस तरह से जो है log in sign in हो जाएगा और यहां पर देख सकते हो अभी जो है इसका pen note available दिखा रहारे है ने की pen card जो है link नहीं है तो आपको pen card करने के लिए क्लिक करना है इसको क्लिक कर देना है अब इस तरझ से आ आजाएगा add kyc और यहां पर देखे pen का option है इसके चोटा सा box है इस पर टिक लगा देना है और यहां पर आपको pen card number डालना है pen card number जो है mention करना है उसके बाद pen card पर आपका क्या नाम है वो यहां पर आपको mention करना है उसके बाद save कर देना है तो चलिए यह detail में mention कर देता हूं तो यहां पर मैंने pen card number mention कर दिया और pen card पर जो नाम है तो यहां पर mention कर दिया, अब यहां पर save का option है, इस पर press कर देना है, और यहां पर loading होगा, और कुछ second के बाद, और यहां पर आ जाएगा KYC save successfully, और नीचे की तरफ आएंगे, तो यहां पर KYC pending for approval, यहां पर जो आपने pen card add किया है, link किया है, वो यहां पर आ जाएगा, approval के account के साथ उसको approve कर दीजे, तो जैसे है आपकी company, आपका employer, आपकी KYC, pen card के जो KYC उसको approve करेगा, उसके बाद यहां पर देखें, नीचे option है, digitally approved KYC, तो यहां पर आपका pen card आ जाएगा, यहां पर आपकी KYC add हो जाएगी, approved KYC में, तो इस तरह से जो है, आप अपना pen card link कर सकत हो, अपने PFU account के साथ, अगर pen card के लवाब को bank account, आधार, passport, driving license, election card, national population, register, अगर आपको link करना है, add करना है, तो same इनका भी यही process है, जो भी चीज़ आपको link करने है, उसके आगे जो है, यह छोटा सा box मिलेगा, उस पर check कीजिए, और यहां पर document number में, जो आपका passport number है, वो य सेव कर दीजे, तो दोस्तों, आसा करता हूँ, यह जानकारी, यह information में आपके साथ, share कर दीए, आपको अच्छे लगी होगी, और इस तरह की जो है regular video, हैल फून, और बिस वीडियो पाना चाहते है, चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को subscribe करना